Hi friend, this is Asim from Campus Law Centre, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Indian Contract Act 1872, which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Kedarnath Bhattacharji V Gorie Mohd। ये 1866 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से वैलिड कंसिडरेशन पे बेस्ड है। तो चलिए अब इस केस के ब्रीफ फैक्ट पे आते हैं। इस केस में एक टाउन हॉल को कंस्ट्रक्ट किया जाना रहता है, तो जो कमिश्नर होते हैं हावड़ा म्युनिसिपालिटी के, वो सब्सक्रिप्शन इनवाइट करते हैं पब्लिक से कि आप फंड दो। तो जो डिफेंडेंट होता है वो एक सब्सक्राइबर होता है इस फंड का 100 रुपये का। तो इसके भरोसे जो हैं प्लेंटिफ जो होते हैं वाइस चेयरमैन ऑफ म्युनिसिपालिटी, वो एक कॉन्ट्रैक्टर के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि भाई इस बिल्डिंग को बनाना है। लेकिन जो डिफेंडेंट होता है, जो 100 रुपये का प्रॉमिस किया था कि हम 100 रुपये देंगे इस फंड में, वो फेल हो जाता है पेमेंट करने से और कहता है कि हमारे बीच कोई कंसिडरेशन नहीं था, यानी कि यहाँ पे कंसिडरेशन की कमी थी, इसलिए ये एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, इसलिए हम पैसा नहीं देंगे। तो मामला जाता है कोर्ट में। तो चलिए अब कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे आते हैं। Holding the defendant liable, the court said, knowing the purpose for which money was to be applied, they knew that on the faith of their subscription an obligation was to be incurred to pay the contractor for the work. Court कहती है कि डिफेंडेंट को कि आप पेमेंट करने के लिए लायबल हो, क्योंकि आप अच्छे से जानते थे कि आपसे जो पैसा लिया जाएगा वो किस पर्पस से लिया जाएगा और आपके भरोसे ही प्लेंटिफ ने कॉन्ट्रैक्टर से कॉन्ट्रैक्ट किया कि इस बिल्डिंग को बनाया जाएगा। कोर्ट आगे कहती है the plaintiff act in entering into contract with the contractor was done at the desire of the defendant so as to constitute consideration within the meaning of section 2D of act. Court कहती है कि प्लेंटिफ ने जो कॉन्ट्रैक्टर के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया वो डिफेंडेंट के डिजायर पे किया, क्योंकि डिफेंडेंट ने कहा था कि हम आपको 100 रुपया देंगे, तो ये जो डिजायर था कॉन्ट्रैक्ट का वो डिफेंडेंट का डिजायर था, इसलिए कॉन्ट्रैक्टर और प्लेंटिफ के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो डिफेंडेंट के डिजायर पे हुआ। इसलिए अगर देखा जाए तो प्लेंटिफ और डिफेंडेंट के बीच में जो कंसिडरेशन था वो एक वैलिड कंसिडरेशन है।
तो फाइनली कोर्ट जो है प्लेंटिफ की के कंटेंशन को एक्सेप्ट करती है और डिफेंडेंट को कहती है कि आपको सौ रुपया सब्सक्रिप्शन जो आपने लिया था वो पेमेंट करना होगा। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.